नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट दोस्त प्रभाद आज हम इस वीडियो के जाए बात करें हैं मेंटल हिल्ट के बारे में में बॉड़ी के बहुत सारे बॉड़ी के बहुत सारे बॉड़ी के बहुत सारे बॉड़ी के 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 और इस problems के कारण हमारे जो working capacity है इसके साथ हमारे जो behavioral है और quality of life है या बूल तरह से effect होता है तो इस वीडियो के जड़िये हम आज बात करेंगे और ये आपको समाधान बताएंगे उपाय बताएंगे कि कैसे mental health surgery problem से हम दूर रह सकते हैं तो friend हम अब भात करेंगे कि mental health problem होता क्या है mental health problem एक normal disease जैसा ही है कि लोग कोई और चीज सोचने लगते हैं और psychiatric के पास जाने से डरते हैं और बहुत सारी problem होती है हमारे सामाद में society में mental health related but mental health problem एक normally बीमारी है जो किसी भी human के feelings, mood, behavioral इन सब activity में वो चेंज इसला देता है like depression, anxiety, bipolar, stress यह सब mental health problems है ऐसे इस्थिति अगर human के body पे लगतार कुछ समय तक रहता है बना रहता है तो इससे हमारी daily life जो है negatively effect होती है इसे हम mental health problem के अंदर रखते हैं अब हम बात करेंगे कि mental health हमारे body को कैसे effect करती है mental health हमारे body को और brain को और हमारे पूरे body systems को या तो positive way में effect करती है तो negative way में effect करती है पसरते यह बात इस पर depend करता है कि हमारे mental health कितना ठीक है और कितने ठीक तरह से काम कर रहा है example के लिए देखा जाए तो mental health से जुरू कुछ समस्या है जैसे depression के कारण हमें कई परकार की physical health problem हो सकती है इसके अलावा हमें लंबे समय तक stroke type 2 ब्योग्टीज हिर्दे रोग एंड बहुत सारे different kinds of problem है जो इससे associated है अब हम बात करेंगे कि mental health पर क्यों निगेटिव इंपक्ट परता है इफेक्ट परता है तो mental health पर निगेटिव इंपक्ट परने के कई कारण हो सकते हैं जैसे बच्चपन से यह चीजे सुरू होती है और life के different stage तक आप इसके चपेट में आ सकते हो like drama child abuse sexual assault witnessing violence के कारण mental health से जूरी समस्या हो सकती है इसके अलावा कुछ बीमारिया है जैसे cancer, diabetes और brain के अंदर होने वाले different kinds of hormonal imbalance mental health को बहती बुरी तरह से परभावित करता है अब हम बात करेंगे कि हम mental health के problem से दूर रहने के लिए क्या क्या कर सकते हैं बचे रहने के लिए क्या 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 कर सकते हैं सबसे पहले दोस्तों हमें overthinking करना बंदी करना परेगा यह suddenly नहीं होगा बट धीरे धीरे आप यह practice कर सकते हो किसी भी चीज के बारे में overthinking करना यह बिल्कुल भी सही नहीं है और यह चीज हमारे brain को बहुत ही पूरी तरह से शेक्ट करती है सबसे पहले हमें overthinking हटाना है हमें अपना daily life series से करना है जिसके recording हम work करेंगे और हमें जितना ज्यादा हो सके है उत्ते अपने दोस्तों के बीच family number के बीच पॉजिटिवीटी बाते करनी है उसके अलावा आप डेली exercise कर सकते हो डेली exercise भी ब्रेंड को ब्रेंड के अंदर numbers of neurons बराने के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं उसके अलावा आप meditation कर सकते हो योगा कर सकते हो और कहीं न कहीं यह जो mental length है हमारे डाइट पे भी बहुत effective work करता है अगर हम डाइट changes करते हैं डाइट प्रोपर लेता है तो दोस्तों यह सब चीजे कर सकते हो आप mental health को सही करने के लिए और आगे की जानकार्या हम अगले वीडियो में देंगे मिलते हैं दोस्तों लाइक करें सब्सक्राइब करें परने वाद